नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से निसा के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर और हाजिर है PashuParichar/JET/CUET के लिए शानदार क्लास लेकर। तो सेशन को पूरा देखें और अगर आपको क्लास पसंद आए तो कमेंट करके जरूर बताएं, ठीक है। डिस्कस कर रहे हैं अपन भेड़ की नस्लें जो PashuParichar/JET/CUET में अक्सर पूछी जाती है। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि सुपरवाइजर 2024 में सवाल पूछा था, क्वेश्चन के अंदर नस्ल की विशेषता दी गई थी और फिर पूछा था कि विशेषता को देखकर आप बताइए कि ये कौन सी नस्ल की विशेषता है। तो अपनी क्लास चल रही है एनिमल ब्रीड्स की, जिसमें अपन भेड़ की नस्लें डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। अब आगे जो भेड़ की नस्ल आ रही है उसका नाम है जैसलमेरी। क्या नाम बेटा? आगे जो भेड़ की नस्ल आ रही है उसका क्या नाम है? जैसलमेरी। अब मैंने कहा था कि आपको नस्लों में पढ़ना क्या होता है। नस्लों में एक तो वो कहां पर पैदा हुई है, उसके बाद वो दिखती कैसी है, ठीक है। ये सवाल अक्सर आपसे एग्जाम में पूछता है। तो यहां पर जो नस्ल है उसका नाम क्या है? जैसलमेरी। क्या नाम बेटा? जैसलमेरी। अब जब मैंने आपसे कहा था कि कई नस्लें ऐसी है जिनका नाम उनकी जगह के आधार पर ही है, है ना। कई नस्लें ऐसी है जिनका नाम उनकी जगह के आधार पर ही है। जैसा कि यहां पर आपको दिख रहा होगा, मैंने बात की मूल स्थान की, ओरिजिन पैलेस की, तो राजस्थान का जैसलमेर जिला याद कर लेना। राजस्थान का जो जैसलमेर जिला है ना, वो भेड़ की जैसलमेरी नस्ल का ओरिजिन पैलेस है, मूल स्थान है, उत्पत्ति स्थान है। उसके बाद में एक बात और लिखी हुई है, वितरण। वितरण का मतलब होता है कि जहां पर वो पैदा हुई थी उसके अलावा और कहां कहां पर वो पाली जाती है या पाई जाती है। तो यहां पर लिखा हुआ जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर जिले, मतलब जैसलमेर के आसपास के जितने भी जो जिले हैं वहां पर भेड़ की जैसलमेरी नस्ल को पाला जाता है। तो फर्स्ट जो पेज है उसमें दो सवाल आपको देखने को मिले। पहली बात तो अपन डिस्कस किस पे कर रहे हैं, भेड़ की जैसलमेरी नस्ल पर। इसमें दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। सबसे पहला सवाल तो ये था कि मूल स्थान, ओरिजिन पैलेस, उत्पत्ति स्थान वो कौन सा है? राजस्थान का जैसलमेर जिला, जो क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा जिला है। उसके बाद ये कहां कहां पर पाली जाती है, तो जैसलमेर, बाड़मेर और जोधपुर में इसको स्पेशली पाला जाता है, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं और आगे जो सवाल या जो अगला जो पॉइंट आता है वो पॉइंट आता है शारीरिक विशेषता का, फिजिकल करेक्टर का, ठीक है। तो चर्चा करते हैं इसके ऊपर। और इसमें जो सबसे पहली लाइन जो लिखी हुई है वो एग्जाम में छपने वाली लाइन है। क्या लिखा हुआ है? राजस्थान की सबसे बड़ी, लंबी और भारी नस्ल। मतलब राजस्थान में जो भेड़ की नस्लें पाली जाती है या जिनका ओरिजिन पैलेस राजस्थान है, उनमें ये सबसे बड़ी है, सबसे लंबी है और सबसे भारी नस्ल है। इसको याद कर लेना। अगर आपसे पूछे बेटा कि राजस्थान की सबसे बड़ी या सबसे लंबी या सबसे भारी जो नस्ल है वो कौन सी है बेटा, वो है जैसलमेरी। उसके बाद इसका शरीर हष्टपुष्ट, मतलब ये जिम जाती है ना, ऐसे याद कर लो कि सर ये नस्ल है डेली जिम जाती है तो बहुत बढ़िया है, इसका शरीर तो हष्टपुष्ट है।
उसके बाद इसका शरीर वर्गाकार, मतलब इस नस्ल की लंबाई और ऊंचाई दोनों समान होती है। मतलब अगर आप इस नस्ल की अगर लंबाई नापो या ऊंचाई को अगर आप नोट करते हो ना तो वो लगभग समान होती है। अगर मैं कहूं तो इसका शरीर कैसा होता है बेटा? वर्गाकार। कैसा होता है? वर्गाकार। और उसके बाद इसके चेहरे का रंग गहरा भूरा या काला होता है, ठीक है। शरीर हष्टपुष्ट होता है और देखने में वर्गाकार, मतलब इसके शरीर की लंबाई और ऊंचाई दोनों समान होती है। उसके बाद इसका जो चेहरे का रंग है वो कैसा होता है बेटा? गहरा भूरा या काले रंग का इसका चेहरा होता है। और इसका जो चेहरे का काला रंग है वो गर्दन तक फैला होता है। ये भी याद कर लेना कि भेड़ की जो जैसलमेर नस्ल है ना, उसके चेहरे का जो काला रंग है वो उसकी गर्दन तक फैला होता है। और इसकी पूंछ कैसी होती है बेटा? लंबी होती है। इसके कान भी लंबे और खंबदार, मतलब थोड़े सीधे कान होते हैं ना, लटके हुए सीधे कान होते हैं। मैंने क्या कहा, इसका जो काला रंग है वो गर्दन तक होता है। और इसकी पूंछ कैसी होती है? लंबी होती है। इसके कान भी कैसे होते हैं बेटा? लंबे होते हैं और कैसे? खंबदार, ठीक है। उसके बाद रोमन नाक। रोमन नाक का मतलब यह है कि नाक यूं प्लेन और फिर आगे से उठा हुआ होता है, वो कौन सा होता है? रोमन नाक। इसमें सींग नहीं पाए जाते। ये पूंछ वाला सवाल वापस आ गया मध्यम से, मतलब इसकी पूंछ लंबी होती है, ठीक है। तो अपन ने पढ़ी भेड़ की जैसलमेरी की विशेषता। राजस्थान की सबसे बड़ी नस्ल है, सबसे भारी नस्ल है और सबसे लंबी नस्ल है। और इसका शरीर आपको वर्गाकार देखने को मिलेगा। इसके चेहरे का जो रंग है वो गहरा भूरा या काला होता है। और उसके बाद इसका जो रंग है ना काला, वो गर्दन तक नीचे तक फैला होता है। इसकी पूंछ कैसी होती है? लंबी। इसके कान भी कैसे होते हैं? लंबे। और इसमें सींग नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं और फिर बात करते हैं इसकी यूटिलिटी, उपयोगिता की। इससे पहले इसमें एक बात और लिखी हुई है कि रेगिस्तानी भेड़ है, मतलब ये रेगिस्तान में आसानी से सर्वाइव कर सकती है, रेगिस्तान में आसानी से जीवन यापन कर सकती है। भेड़ की जो जैसलमेरी नस्ल है ना, वो रेगिस्तानी क्षेत्रों में आसानी से अपना जीवन यापन कर सकती है। इसको बढ़िया वहां पर पाल सकते हो। और सोचो अगर कंडीशन ऐसी बन जाए कि तीन चार दिन तक अगर इसको पानी नहीं मिलता तो भी ये जीवित रखने की क्षमता रखती है। याद कर लेना कि जो भेड़ की जैसलमेर नस्ल ना, वो ऐसी नस्ल है, अगर कोई ऐसी कंडीशन रेगिस्तान में बनती है कि तीन चार दिन तक पानी नहीं मिला तो भी ये जीवित रह सकती है, इसकी इतनी क्षमता है। उसके बाद बात करें उपयोगिता की, यूटिलिटी की, तो इसमें जो नर पशु है ना, वो अगर बात करें प्रजनन आयु की, तो वो जन्म के 15 से 24 महीने बाद प्रजनन योग्य हो जाता है। और मादा पशु कितने? जन्म के 15 से 16 महीने बाद। ये सवाल भी आप याद कर लेना कि भेड़ की जो जैसलमेरी नस्ल है ना, उसमें जो नर पशु है वो जन्म के 15 से 24 महीने बाद और मादा पशु 12 से 16 महीने के बाद प्रजनन योग्य हो जाती है। उसके बाद अगर इससे ऊन की बात करें, देखो भेड़ों में जो सबसे मेन सवाल बनता है वो ऊन उत्पादन किसका बनता है बेटा? ऊन उत्पादन का बनता है। और लगभग एक भेड़ से 1.8 से 3.2 किलोग्राम प्रति वर्ष ऊन का उत्पादन होता है। बात हो रही है भेड़ की जैसलमेरी नस्ल की, जिससे एक साल में एक पशु से लगभग 1.8 टू 3.2 किलोग्राम पर ईयर ऊन का प्रोडक्शन होता है। और इसमें जो मादा पशु है उसका वजन लगभग 34 किलोग्राम और नर का वजन लगभग चौवन किलोग्राम होता है, ठीक है। तो ये थी भेड़ की जैसलमेरी नस्ल। उसके बाद आगे चलते हैं और आगे जो भेड़ की नस्ल आती है उसका नाम है सोनाड़ी। क्या नाम बेटा? सोनाड़ी। जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कि ये बकरे की नस्ल थी जिसकी विशेषता थोड़ी सोनाड़ी से मिलती जुलती थी। तो आगे जो नस्ल आई है भेड़ की उसका नाम है सोनाड़ी, ठीक है। हेडिंग लगा लीजिए कॉपी में। आगे जो भेड़ की नस्ल आती है उसका क्या, क्या नाम बेटा? सोनाड़ी। ये और इसको चनोथर के नाम से जाना जाता है कहां पर? मेवाड़ में, याद कर लेना। आगे जो भेड़ की नस्ल आती है वो कौन सी बेटा? सोनाड़ी। इसका जो अन्य नाम वो क्या है? चनोथर। इसको मेवाड़ में चनोथर के नाम से जाना जाता है, याद कर लेना, ठीक है ना। और ये द्विप्रयोजनी नस्ल है, ड्यूअल पर्पज, मतलब इसको मांस, ऊन या मैं कहूं तो इसको दूध उत्पादन के लिए भी पाला जाता है। इसमें ऊन का प्रोडक्शन बहुत कम होता है, लेकिन इसको स्पेशली मांस और दूध के लिए पाला जाता है, ठीक है ना। इसमें ऊन का प्रोडक्शन बहुत कम होता है, लेकिन इसको मांस और दूध के लिए पाला जाता है। ये द्विप्रयोजनी नस्ल है, ड्यूअल पर्पस ब्रीड है और इसको मेवाड़ में चनोथर नाम से जाना जाता है। और इसका जो ओरिजिनल नेम है बेटा वो कौन सा है? वो सोनाड़ी है। मैं बात करूं फिर मूल स्थान की, ओरिजिन पैलेस की, कहां पर पैदा हुई थी? राजस्थान का जो उदयपुर क्षेत्र है, कौन सा बेटा? राजस्थान का जो उदयपुर क्षेत्र है वो इस नस्ल का ओरिजिन पैलेस है। कौन सी का? सोनाड़ी नस्ल का। उसके बाद आगे चलते विशेषताओं की बात करें तो इसका शरीर भी हष्ट पुष्ट होता है, मतलब बढ़िया दिखने में अच्छा होता है। और इसके चेहरे का रंग हल्का भूरा या सफेद होता है। कैसा होता है बेटा? भेड़ की जो सोनाड़ी नस्ल है ना उसका चेहरा हल्का भूरा या सफेद सा होता है। और इंपॉर्टेंट बात, एग्जाम में छपने लायक सवाल, वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन, इसके कान लंबे होते हैं। जब ये बकरी सॉरी जब ये नस्ल चढ़ती है ना तो इसके कान जमीन को छूते हैं। चढ़ते समय जमीन को छूने वाले कान भेड़ की किस नस्ल के होते हैं? सोनाड़ी या चनोथर। याद कर लेना कि चढ़ते समय किस नस्ल के कान जमीन को छूते हैं, वो है भेड़ की चनोथर या सोनाड़ी नस्ल। इसके चेहरे पर, इसके पेट पर और इसके टांगों पर ऊन नहीं पाई जाती और ना ही इसमें सींग पाए जाते। अपने पड़ी भेड़ की सोनाड़ी नस्ल जिसका नाम चनोथर है मेवाड़ में, और ये द्विप्रयोजनी नस्ल है। इसके मूल स्थान की बात करूं तो उदयपुर क्षेत्र है। इसके चेहरे का रंग हल्का भूरा या सफेद होता है और स्पेशली बात, इसके कान लंबे होते हैं। जब ये पशु चढ़ता है ना तो इसके कान जमीन को छूते हैं, ठीक है। और इसके चेहरे पर, इसके पेट पर, इसकी टांगों पर ऊन नहीं पाई जाती और ना ही इसमें सींग पाए जाते हैं, ठीक है।
आगे चलते हैं। इसमें अयन सुविकसित होते हैं, इसकी पूंछ पतली और मध्यम लंबी, मतलब छोटी नहीं होती, ठीक है ना। इसकी पूंछ छोटी नहीं होती और कैसी होती है बेटा? पतली होती है। और लगभग इस भेड़ की नस्ल से एक से डेढ़ किलोग्राम दूध का उत्पादन होता है। ऊन का नहीं, दूध की बात कर रहा हूं मैं, है ना। इसमें ऊन तो बहुत ही मतलब कम होती है। यहाँ पर आपसे मिल्क प्रोडक्शन पूछ सकता है। तो भेड़ की जो सोनाड़ी नस्ल है ना, उससे लगभग एक से डेढ़ केजी पर डे दूध का उत्पादन होता है। और इसमें मादा पशु का जो वजन है वो लगभग 28.5 किलोग्राम, कितना होता है बेटा? 28.5 किलोग्राम इसमें मादा पशु का वजन होता है। और जो नर पशु है, कौन सा बेटा? जो नर पशु है ना, उसका वेट कितना होता है? 40। कितना होता है बेटा? 40, ठीक है। इसमें नर पशु का जो वेट है वो लगभग 40.4 किलोग्राम होता है, ठीक है। तो ये थी भेड़ की सोनाड़ी नस्ल। उसके बाद आगे चलते हैं और आगे जो भेड़ की नस्ल आती है उसका नाम क्या है बेटा? मगरा। क्या नाम बेटा? आगे जो भेड़ की नस्ल आती है उसका नाम है मगरा। और देखो इसे बीकानेरी, बीकानेरी चोखला और चक्री के नाम से जाना जाता है। बहुत बढ़िया सवाल है, अच्छा सवाल है कि इसको बीकानेरी, बीकानेरी चोखला और चक्री के नाम से जाना जाता है। भेड़ की कौन सी नस्ल को? मगरा नस्ल को। अगर मैं कहूं ये कहां कहां पर पाली जाती है, इसका जो ओरिजिन एरिया है वो है राजस्थान का बीकानेर क्षेत्र। इसके अलावा ये नागौर, जैसलमेर और चूरू में पाली जाती है। राजस्थान की बीकानेर, नागौर, जैसलमेर और चूरू क्षेत्र में इस नस्ल को पाला जाता है और यही एरिया इसका ओरिजिन पैलेस है। इसका शरीर मध्यम से लंबा, मतलब इसके शरीर का आकार छोटा नहीं होता है, या तो ये मध्यम शरीर की होगी या लंबे आकार की होगी। इसका चेहरा कैसा होता है बेटा? सफेद। कैसा होता है चेहरा? सफेद होता है। और इसकी त्वचा का रंग आपको गुलाबी रंग देखने को मिलेगा। और सबसे मेन जो इसका मुख्य लक्षण, इसकी जो मुख्य पहचान है वो ये है कि इसके आंखों के चारों ओर हल्के भूरे धब्बे पाए जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो भेड़ की मगरा नस्ल है ना, उसके आंखों के चारों ओर किस रंग के? भूरे रंग के धब्बे पाए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद इसके कान छोटे होते हैं और नलिकाकार, मतलब आपने नली जानते हो क्या? नली उस टाइप गोल से थोड़ा घुमे होते इसके कान होते हैं और इसमें सींग भी नहीं पाए जाते। तो भेड़ की जो मगरा नस्ल है उसके कान छोटे और नलिकाकार और इसमें सींग नहीं पाए जाते। इसमें मैं बात करूं प्रथम प्रजनन आयु की, तो इसमें नर पहली बार 20 महीने के बाद और मादा पशु जन्म के 18 महीने बाद संतान पैदा करने योग्य हो जाते हैं, ठीक है। कौन सा नर पशु कितने महीने बाद? 20 महीने बाद, और मादा पशु लगभग 18 महीने बाद संतान पैदा करने योग्य हो जाता है, ठीक है।
और अब देखो इससे तीन प्रकार की ऊन प्राप्त की जाती है। कितने प्रकार की बेटा? तीन प्रकार की। सर्दियों में जिससे ऊन प्राप्त करते हैं ना, भेड़ की मगरा नस्ल से सर्दियों में जो ऊन प्राप्त करते हैं उसे सियाडू के नाम से जानते हैं। और इसके जो बरसात के टाइम जो ऊन प्राप्त करते हैं उसे आसाडू के नाम से जानते हैं। और अगर गर्मियों में जो ऊन प्राप्त करते हैं उसे चेतु के नाम से जाना जाता है। और इस नस्ल से लगभग एक साल के अंदर है ना 2.18, कितनी? 2.18 किलोग्राम एक पशु से ऊन का उत्पादन किया जाता है। और इसमें मादा पशु का वजन लगभग 25 किलोग्राम और नर पशु का वजन लगभग 27 किलोग्राम होता है, ठीक है। उसके बाद आगे जो भेड़ की नस्ल आती है उसका नाम है नाली, ठीक है। आगे जो भेड़ की नस्ल आती है उसका क्या नाम बेटा? उसका नाम है नाली। क्या नाम है? नाली, ठीक है। राजस्थान का जो गंगानगर एरिया है, राजस्थान का जो गंगानगर एरिया है वो इस नस्ल का मूल स्थान या ओरिजिन एरिया है। और ये है ना चूरू, झुंझुनू और हरियाणा के रोहतक जिलों और उत्तर प्रदेश में भी पाली जाती है। अपन ने पढ़ा भेड़ की नाली नस्ल, जिसका जो मूल स्थान या जो इंपॉर्टेंट जो ओरिजिन पैलेस है बेटा वो कौन सा है? वो गंगानगर एरिया है राजस्थान का। और इसके अलावा ये हरियाणा और उत्तर प्रदेश में भी पाली जाती है। उसके बाद में बात करूं तो इसका शरीर मध्यम आकार का, मतलब इसका शरीर ना तो आकार में बड़ा होता है और ना ही इसका शरीर आकार में छोटा होता है, है ना। और इसका जो चेहरा वो भी हल्के भूरे रंग का, कैसा होता है बेटा? इसका चेहरा हल्के भूरे रंग का होता है और इसकी त्वचा भी आपको गुलाबी रंग को देखने को मिलेगी। और इसमें भी सींग नहीं पाए जाते। इसके भी कान कैसे? मध्यम, ना तो कान लंबे और ना छोटे, और कैसे होते? नलिकाकार। तो शरीर मध्यम आकार का होता है, ना बड़ा ना छोटा। और इसका जो चेहरा वो हल्के भूरे रंग का, इसकी त्वचा भी आपको गुलाबी रंग को देखने की मिलेगी। और इसके जो सींग है वो भी इसमें नहीं पाए जाते। और इसके कान ना तो बड़े और ना छोटे, बोले तो मध्यम आकार के होते हैं और नलिकाकार। इसकी जो ऊन है ना वो सफेद होती है और कैसे मोटी, सघन का मतलब उलझी हुई सी, मैं कहूँ तो बहुत ज्यादा क्वांटिटी में होती है। और जो ऊन है वो लंबी भी होती है और इसके पूरे शरीर पर ऊन पाई जाती है, ठीक है। तो जो भेड़ की जो नाली, कौन सी बेटा? भेड़ की जो नाली नस्ल है ना उसकी ऊन कैसी सफेद, मोटी, सघन और लंबी होती है और इसके पूरे शरीर पर ही ऊन पाई जाती है। इसमें जो नर पशु है वो अपने जन्म के 12 महीने बाद और मादा पशु अपने जन्म के 18 महीने बाद संतान पैदा करने योग्य अर्थात प्रथम प्रजनन की आयु में आ जाता है। उसके बाद इसको दूध के लिए नहीं पालते हैं ना, इसको जो पालने का उद्देश्य है वो कौन सा? ऊन उत्पादन। और एक नस्ल से एक साल में लगभग 1.5 से 3 किलोग्राम ऊन का उत्पादन होता है। और इसमें मादा पशु का वजन लगभग 32 किलोग्राम और नर पशु का वजन लगभग उनचालीस किलोग्राम होता है। अपने पड़ी भेड़ की मगरा, जिसका जो मूल स्थान है वो गंगानगर क्षेत्र राजस्थान का, इसको हरियाणा और यूपी में भी पालते हैं।
इसका शरीर मध्यम आकार का होता है, चेहरा हल्के भूरे रंग का होता है, कान ना तो बड़े ना छोटे होते हैं। और स्पेशल बात इसकी जो ऊन है ना, वो रंग में सफेद, आकार में मोटी, लंबी और सघन होती है और इसके पूरे शरीर पर ऊन पाई जाती है। इसमें जो नर पशु वो लगभग अपने जन्म के 12 महीने बाद और मादा पशु 18 महीने बाद प्रजनन आयु में आ जाती है पहली बार, ठीक है। और लगभग इसमें एक पशु से 1.5 से 3 किलोग्राम तक ऊन का प्रतिवर्ष उत्पादन होता है, ठीक है। आज के लिए काफी है, एक बार मैं वापस रिपीट कर देता हूं। अपने पढ़ी फिर मगरा नस्ल, जिसको बीकानेरी चोखला के नाम से जानते हैं और स्पेशली इसको बीकानेर एरिया में पाला जाता है। इसकी जो खास बात है, इसके आंखों के चारों ओर हल्के भूरे रंग के धब्बे पाए जाते हैं। उसके बाद अपने पढ़ी थी सोनाड़ी, जिसका अन्य नाम चनोथर है और इसका इंपॉर्टेंट सवाल यह है कि इसके कान है ना चढ़ते समय जमीन को छूते हैं और इसके चेहरे, पेट, टांगों पर ऊन नहीं पाई जाती। इसको स्पेशली दूध के लिए पालते हैं और मांस के लिए। उसके बाद अपनी पढ़ी थी भेड़ की जैसलमेरी, जो राजस्थान का जैसलमेर एरिया है वो उसका ओरिजिन पैलेस है और इसी के आसपास ये ज्यादा पालते हैं। ये राजस्थान की सबसे बड़ी, सबसे लंबी, सबसे भारी नस्ल है, है ना। और इसका जो चेहरा वो गहरा भूरा या काले रंग का होता है, इसमें सींग नहीं पाए जाते, इसका जो काला रंग है वो गर्दन तक फैला होता है। तो ये थी आज भेड़ की नस्लें। बाकी जो नस्लें बच चुकी है वो नेक्स्ट क्लास में अपन डिस्कस करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको चीजें समझ में आई होंगी। और देखो नस्लों का कोई ज्यादा मतलब इतना हार्ड कोई क्वेश्चन नहीं आता। आप मूल स्थान याद रखो, वो कहां कहां पर पाली जाती है, वो दिखती कैसी है और उसकी उपयोगिता वो क्या है, बस ये तीन चीज आप याद रखो, आपका सवाल गलत नहीं होगा। जो जैसा मैंने आपको बताया सेम टू सेम वैसी चीज आप याद रखो। अगर उसमें ज्यादा आप एडिटिंग करोगे ना, फालतू नेतागिरी करोगे तो आपका सवाल गलत हो सकता है। जैसा मैंने आपको बताया वैसा वैसा आप याद करो, आपका सवाल सही होगा, बढ़िया आपकी तैयारी होगी। और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको क्लास पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी तो कमेंट जरूर करें और जितना हो सके क्लास को शेयर कीजिए। अगर नए स्टूडेंट हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आने वाले कुछ दिनों में शाम को 6 बजे एनिमल हस्बेंड्री की शानदार, दमदार, जानदार एमसीक्यू क्लास, मतलब सीधा परीक्षा में छपने वाले सवालों पर मैं चर्चा करने वाला हूं। तो लगातार हमारे से जुड़े रहिए। जय हिंद, जय नेशनल।